हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों ITI admission 2020 के बारे में। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आईटीआई के एडमिशन होना स्टार्ट हो चुके हैं और आईटीआई की मेरिट लिस्ट भी आ चुकी है। मैंने कंप्लीट वीडियो बना दिया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आईटीआई के एडमिन चूँकि एडमिशन के लिए मेरिट लिस्ट डाउनलोड करने का तरीका पूरा बता दिया। दोस्तों हम बात करेंगे जब हम आईटीआई के एडमिशन लेते हैं तो हमको College अलॉट हो जाता है। ठीक है दोस्तों, ध्यान से सुनना है तभी आपको अच्छे समझ में आएगा। हमको College अलॉट हो जाता है और College अलॉट होने के बाद में हमको क्या करना होता है वो मैं आपको पूरी प्रोसेस बताऊंगा। दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट के मन में क्वेश्चंस है कि हमको College तो अलॉट हो गया है, लेकिन College अलॉट होने के बाद में हमको करना क्या है वो हम इस वीडियो के माध्यम से देखेंगे। साथ ही हम देखेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा। सेकंड नंबर पर हम देखेंगे College अलॉट होने के बाद में हमको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होता है और थर्ड नंबर पर हमको फीस सबमिट करनी होती है, फीस कब सबमिट करनी होगी। मैं तीनों प्रोसेस आपको एक एक करके बताऊंगा, यानी College मिलने के बाद तक का पूरा प्रोसेस और College में एडमिशन लेने तक का पूरा प्रोसेस मैं आपको कंप्लीटली इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं। तो जो भी चैनल पर ये विजिट करें, रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर लेना है। साथ ही कोई भी डाउट होता है तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कर, इंस्टाग्राम मैसेज द्वारा आप मुझसे अपने डाउट जो कि पूछ सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना है। तो देखिए दोस्तों, जब भी आपको College अलॉट होता है तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आता है, online of campus counselling 2020 ITI 1st round. तो फर्स्ट राउंड के लिए हमको जब College अलॉट होता है तो हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ठीक है, यानी कि अब हमको College अलॉट हो गया है। अब ध्यान से सुनना है, मैं आपको फर्स्ट नंबर की प्रोसेस बताऊंगा कि College अलॉट होने के बाद हमको क्या करें। देखिए हमको ये वाला जो College है वो अलॉट हो गया है, यानी कि हमको ये College है मिल चुका है और साथ ही हमको ये वाली जो ट्रेड है वो भी हमको मिल चुकी है। ओके, इसके बाद में हमको क्या करना होता है, इसके बाद में हमको जो प्रोसेस करना होता है College अलॉट होने के बाद में हमारी जो सेकेंड प्रोसेस होती है वो होती है हमारी 31/8/2020 से लेकर 1 सितंबर 2020 तक हमको क्या कराना होता है। हमको जो College अलॉट हुआ है, यानी कि जो College हमको अलॉट हुआ है ना, इस College में जाकर के 31/8/2020 तक इस College में जाकर के हमको क्या कराना होता है, अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने होते हैं। दोस्तों क्या कराना होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने होते हैं। देखिए यहाँ पर भी लिखा गया है, इसके लिए अलॉटमेंट पत्र के साथ संस्था में दस्तावेजों के सत्यापन के उपरांत आपको फीस भरनी होती है। यानी कि फर्स्ट नंबर पर हमको College अलॉट हो गया और College अलॉट होने के बाद में हमारी जो तारीख है, इस तारीख तक हमको क्या कराना होगा, हमको अपने College में जाकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होगा। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का सेकंड नंबर का स्टेप भी आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। फर्स्ट नंबर पर हमको क्या करना है, College अलॉट होता है, College अलॉट होने का जो स्टेप होता है, यानी कि जो इस तरह का हमारे सामने इंटरफेस आता है, इस तरह का हमारे सामने जो कि अलॉटमेंट लेटर आता है। फर्स्ट नंबर पर हमारा ये अलॉटमेंट लेटर आ चुका है और अलॉटमेंट लेटर आने के बाद में हमको जो College अलॉट हुआ है सेकंड नंबर पर, सेकंड नंबर पर हमको इस तारीख तक जाकर अपने College में, जो इस वाले College में जाकर के हमको क्या कराना होगा, हमारे जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, हमारे समस्त डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन कराना होगा। ओके, इसके बाद में हमको क्या करना होगा, ये सेकंड प्रोसेस हो गया। और थर्ड नंबर पर हमको क्या करना होता है दोस्तों, थर्ड नंबर पर हमको करना होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के बाद में हमको अपनी जो फीस होती है ना दोस्तों, उस फीस को सबमिट करना होता है। क्या करना होता है? हमको अपनी फीस को सबमिट करना होता है। फीस कैसे सबमिट होती है दोस्तों? ऑनलाइन होती है। ऑनलाइन होती है हमारी फीस सबमिट। देखिए यहाँ पर लिखा भी है, आवेदक इस वर्ष आईटीआई की फीस ऑनलाइन भरनी होगी। कैसे भरनी होगी दोस्तों? आपकी अपनी फीस ऑनलाइन भरनी होगी। और ठीक है, थर्ड नंबर पर हमको कौन क्या प्रोसेस होता है हमारा? थर्ड नंबर पर हमको फीस ऑनलाइन भरनी होती है। अब दोस्तों फीस हमारी ऑनलाइन तभी भरी जाएगी जब हम इस कॉलेज में जब हम इस कॉलेज में अपने डॉक्यूमेंट है वेरिफिकेशन करा लें। अगर हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराएंगे तब तक हम अपनी फीस को सबमिट नहीं कर पाएंगे। अब दोस्तों बात आती है कि हमको अपनी फीस कितनी सबमिट करनी है। जब भी आप अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करोगे उसके जस्ट नीचे दोस्तों फीस की जो कि इन्फॉर्मेशन दी जाएगी, शुल्क की जानकारी दी जाएगी। आपकी फीस कितनी लगेगी? चार हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये, यानी कि टोटल आपकी फीस कितनी है? चार हज़ार तीन सौ अस्सी। ये फीस जो कि कैसे होगी? ऑनलाइन होगी सबमिट, ऑनलाइन करनी होगी सबमिट। ऑनलाइन करने का तरीका मैं आपको बता दूंगा दोस्तों। ओके, मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना। हमको ये फीस कैसे करनी है? ऑनलाइन करनी है सबमिट, और लेकिन ऑनलाइन तभी सबमिट होगी जब हमारे डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन हो जाएंगे। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना होगा? ये सारे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दिए गए हैं। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना है? ये सारे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए दिए गए हैं। ये सारे डॉक्यूमेंट हमको वेरिफिकेशन कराने होंगे। ओके दोस्तों, जानकारी समझ में आ गई होगी। फर्स्ट नंबर पर हमको क्या करना होगा एक बार और मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट नंबर पर हमको अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना है। सेकंड नंबर पर हमको जो कॉलेज अलॉट हुआ है उस कॉलेज में हमको एक सितंबर दो हज़ार बीस तक अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने है। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद थर्ड नंबर पर हमको करना होता है अपनी फीस सबमिट करनी होती है। फीस सबमिट तभी होगी जब हमारे डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाएंगे। और फीस सबमिट कैसे होगी? ऑनलाइन फीस सबमिट होगी। और फीस सभी की अलग अलग होगी, इन कैंडिडेट की अलग है चार हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये, अलग अलग ट्रेड में अलग अलग होती है। किसी की पाँच हज़ार भी हो सकती है, किसी की छः हज़ार भी हो सकती है, किसी की दो हज़ार भी हो सकती है। तो अलग अलग कैंडिडेट की अलग अलग फीस होती है। तो उम्मीद कर रहा हूँ जानकारी समझ में आ गई होगी। पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया। कॉलेज में कॉलेज अलॉटमेंट डाउनलोड अलॉटमेंट होने के बाद में पूरा प्रोसेस मैंने जो कि आपको बता दिया है। ओके, हमारी अब ठीक है, फोर नंबर पर हमने फीस को सबमिट कर दिया है। हमने अपनी फीस कितनी सबमिट कर दी? चार हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये अपने फीस सबमिट कर दी। इसके बाद में जो फीस का जो स्लिप होता है उस फीस को स्लिप होगा, उस फीस का स्लिप हमको इस कॉलेज में ले जाकर जमा करना है और हमारा एडमिशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। हमारा एडमिशन क्या हो जाएगा? कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि जो फीस की स्लिप होगी, सी फीस की स्लिप हमको इस कॉलेज में जाकर जो स्लिप होती है उस स्लिप को, जो उस प्रिंट आउट को, जो फीस का प्रिंट आउट निकलेगा उस प्रिंट आउट को हमको इस कॉलेज में जाकर जमा करना है और हमारा जो एडमिशन है पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया है। कॉलेज अलॉटमेंट होने के बाद से लेकर के और एडमिशन प्रोसेस होने तक मैंने पूरा प्रोसेस आपको बता दिया। उम्मीद कर रहा हूँ जानकारी समझ में आ गई होगी। चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन को दबा लेना। दूसरी वीडियो को यहीं पर करते समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।